दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो असम टी ट्वेंटी लीग का जो मुकाबला खेले जाएगा B H B versus B R B के बीच में। दोस्तों, यहाँ पर हम लोग एक एक प्लेयर के बारे में पूरा डीपली analysis करेंगे, इनका प्लेयर स्टैटिक्स चेक करेंगे, साथ ही इनका रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस और ग्रैंड लीग की कॉम्बिनेशन देखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारी स्मॉल लीग की टीम होगी, वहाँ पे जो डिफरेंशियल प्लेयर रहेंगे उनके बारे में डिटेल्स में बात करेंगे, तो आप इस वीडियो के एंड तक ज़रूर से देख लीजिएगा। और दोस्तों, सबसे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा, ताकि दोस्तों इससे रिलेटेड अगर हम किसी भी दूसरी वीडियो को जब भी गैस अपलोड करेंगे उस वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचेगी। तो गैस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। तो गैस चलते हैं प्लेयर वाइज analysis कर लेते हैं। और दोस्तों सबसे पहले तो आप सब देख रहे हो FANTASY CRIC FAN का TELEGRAM CHANNEL को। गाइस आप सबको हमारे TELEGRAM CHANNEL पर जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि लाइनअप के बाद यहाँ पर जो भी टीम में चेंजेस होते हैं, प्लेइंग इलेवन होती है, बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से जो मेरी स्मॉल लीग एक विनिंग टीम होती है, आपको TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दिए जाते हैं, जहाँ पे ऑलमोस्ट हमारे 2.8 के सब्सक्राइबर्स ऑलरेडी जुड़कर बहुत अच्छे विनिंग कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आप सबको भी यहाँ पर जुड़ना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर जुड़ने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सबसे आसान तरीका इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो जैसे ही आप सब हमारे लिंक पर क्लिक करोगे ना तो आपको हमारा सेम लोगो वाला TELEGRAM CHANNEL देखने को मिलेगा, जहां पे ऑलरेडी 2.8 के सब्सक्राइबर्स अवेलेबल होंगे। तो आप सब हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो गाइस अब हम चलते हैं प्लेयर वाइज analysis कर लेते हैं। तो दोस्तों ये मुकाबला असम टी ट्वेंटी लीग का होगा और B H B versus B R B के बीच में खेला जाएगा। और दोस्तों अगर हम बात करें तो ये मुकाबला आपको लगभग 9 बजे करीब में देखने को मिलेगा और 9 बजे से पहले आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लेना, ताकि वहाँ पे जो फर्दर अपडेट और टीम में चेंजेस हों उसकी अपडेट आप तक पहुँच सके। तो आप सब हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लो, कमेंट बॉक्स में लिंक है या फिर डिस्क्रिप्शन में भी है, तो वहाँ पर जैसे ही हमारे लिंक पर क्लिक करोगे तो आप सब जुड़ जाओगे। अब यहाँ पे नवा मुकाबला खेला जाएगा जो कि उसी ग्राउंड पर जहाँ पे ये मुकाबला अभी हो रहे हैं। अगर हम एवरेज स्कोर की बात करें तो आपको यहाँ पर देख सकते हो कि 110 से 140 के बीच में आपको स्कोर बनते हुए नजर आएंगे। BHB के टीम रिसेंट दो मुकाबले खेले थे, जहाँ पे इन्होंने पहले मुकाबले जो 5 ओवर का ही हुआ था, बारिश की वजह से वो मैचेस 5 ओवर का कर दिया गया था। उसके बाद इन्होंने एक मुकाबले जो 20 ओवर खेला था वहाँ पर उन्होंने 1 किए थे। BRB की टीम की बात करें तो रिसेंट इनका दो मुकाबला हुआ था, पर एक मुकाबले 1 और एक मुकाबले का नो रिजल्ट, वो मुकाबला बाउंडेड हो गया था। तो कहीं ना कहीं जो लॉजिक काम करेगी यहाँ पर विनिंग के लिए। देखो आपको अगर स्किल होना तो स्टैट्स मायने नहीं रखता कि स्टैट्स क्या करेगा क्या नहीं करेगा, तो एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको। तो आप सब देखो लॉजिकली इस मैच को हम कवर करेंगे, कुछ पंट प्लेयर आएंगे इस मुकाबले के लिए जो कि विनिंग करने में आपके लिए तुक्के का गेम भी हो सकता है। तो प्लीज़ आप सब इस वीडियो के एंड तक देखिएगा। और दो, दोस्तों TELEGRAM CHANNEL को आपका आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक या फिर कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दें तो डायरेक्टली वहाँ से भी जुड़ सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं BHB के प्लेयर स्टैटिक्स के बारे में। तो नीरज यादव जो टीम के ओर से ओपनिंग बैटिंग करेंगे, लास्ट मुकाबला 17 का स्कोर। अगर हम टी ट्वेंटी का इनका कैरियर रिकॉर्ड चेक करें तो कुछ खास बेहतरीन तो है नहीं। फिलहाल देखो ओपनिंग बैटिंग कर रहे हैं। अब यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस किए होंगे तो जो एवरेज स्कोर बन रहा है वो आपको एक सौ बीस से एक सौ तीस के ही बीच में बन रहा है और उससे पहले अब हाईएस्ट स्कोर हुआ नहीं है। तो कहीं ना कहीं जो आप एक चीज़ नोटिस किए होंगे तो जो विकेट्स गिर रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा आपको गिरे तो इस पैच इस पिच पर नज़र आएंगे। तो आपको बैट्समैन पे कम फोकस करना है, ऑलराउंडर और विकेट टेकर्स पर फोकस करो, इस मुकाबले को आप आसानी से विनिंग कर पाओगे। बाकी अगर हम बात करें तो चाहो तो आप नीरज यादव के साथ भी जा सकते हो, जो कि ओपनिंग बैटिंग करेगा ये बंदा और लास्ट मुकाबले काफ़ी अच्छी हिटिंग भी कर रहा था। तो कहीं ना कहीं एक ठीक ठाक ऑप्शंस रहेंगे। तो अगर आप बैटिंग सेक्शन से ये हैं तो ट्राई करके चलो, वरना आप इसे ड्रॉप करके भी जा सकते हो। अब यहाँ पे देखो आपको यहाँ पर अनबीर देख नजर आएंगे, जो कि अगर हम इनका स्टार्ट्स देखें तो लास्ट मुकाबले छः और उसके बाद साठ का स्कोर। देखो ये पार्ट टाइम बॉलर भी है, इस सीजन इन्होंने बॉलिंग नहीं किया, पर इनका करियर रिकॉर्ड अगर आप चेक करोगे ना तो वहाँ पर ये बॉलिंग भी किए हैं। तो कहीं ना कहीं ये ठीक ठाक ऑप्शंस आपके लिए रहेंगे। तो स्मॉली के टीम में देखो इनके सिवा इनके सिवा हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं बचेगा, क्योंकि इनका रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक चल रहा है, काफ़ी सब लोग इसको ट्राई भी करेंगे। ये परफॉर्मेंस भी करेगा तो आपको एवरेज पॉइंट देकर जाएगा। तो स्मॉली के टीम में एज अ प्लेयर रखो, पर ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में इसको कैप्टन और वाइस कप्तान जरूर से ट्राई कीजिएगा। अब यहाँ पे देखो आपको कैप्टन नजर आएंगे एजाज। अगर हम इनका परफॉर्मेंस की बात करें तो रिसेंट दो मुकाबले में दस और सोलह का स्कोर किए हैं, बॉलिंग करते नहीं है। तो जो आपको तीन बैट्समैन नज़र आएंगे, ये तीनों आपको ओपनिंग मतलब ओपनिंग करेंगे, वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इन तीनों में से आपको जो नज़र आएंगे स्टार्ट्स के मुताबिक अगर हम बात करें तो नबीर एक बेहतरीन ऑप्शंस रहेंगे, तो आप इनके साथ ही चलिएगा। फिलहाल अगर आप चाहो तो एजाज के साथ भी जा सकते हो। तो ये चेंजेस आपको खुद करना है। अब अहमद की बात करें तो ये आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके देंगे। रिसेंट रिकॉर्ड बहुत बेहतरीन है। इन्होंने पहले मुकाबला अठारह पर दो विकेट, उसके बाद चार पर जीरो विकेट, तो ऑलमोस्ट ये बैटिंग से आपको अच्छे खासा स्कोर भी करेंगे। प्लस अगर बॉलिंग इनको मिलेगा तो ये आपको विकेट्स निकाल कर भी दे सकते हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया आपके लिए ऑप्शंस रहेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आकाश नजर आएंगे, जो कि रिसेंट दो मुकाबले खेले हैं और पहले मुकाबले में इनको बॉलिंग मतलब बैटिंग करने का मौका नहीं मिला था, क्योंकि वो मुकाबला पाँच ओवर का हुआ था। दूसरे मुकाबले में सिर्फ सात का स्कोर किए थे। उसी तरह शान अहमद का भी कुछ खास आपको बेहतरीन यहाँ पर स्टार्ट्स नहीं देखने को मिलेंगे। तो ये आपको जो दो वाला आपको बैट्समैन नजर आएंगे, मिडल ऑर्डर आएंगे और ग्रैंड लीग के लिए ठीक ठाक ऑप्शंस, तो इनको ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में ट्राई करो। स्मॉली के टीम में ड्रॉप कर सकते हो। निपुण इस मुकाबले के लिए काफ़ी बेहतरीन रहेंगे, जो कि आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके देंगे। तो चाहो तो स्मॉली के टीम में ट्राई करना, तो इनको आप एज अ प्लेयर लेकर चलिएगा। बाकी दास तो इस मैच के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे ही, आपको ग्रैंड लीग की कॉम्बिनेशन में कैप्टनसी के लिए बेहतरीन चॉइस। इन्होंने रिसेंट दो मुकाबले खेले हैं, पहले मुकाबले जीरो विकेट जहाँ पे एक ओवर के बॉलिंग, उसके बाद ऑलमोस्ट एक विकेट रहे, तो कहीं ना कहीं आपको विकेट टेकर्स बेहतरीन देखने को मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों देखो एक इनको आप जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन और वाइस कप्तान भी ट्राई कीजिए। आकाश की बात करें तो रिसेंट एक मुकाबला अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो चार ओवर के बॉलिंग करके एक विकेट निकाले हुए हैं, तो इनको आप ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में ही ट्राई करो। रिसेंट रिकॉर्ड ठीक ठाक है, पर मैं इस मैच में इनको ट्राई करूँगा नहीं, आप इसे जीएल की टीम में लेकर चलो। बाकी अगर हम यहाँ से रोशन आलम की बात करें और चौधरी के, तो इनका स्टार्ट्स ऑलमोस्ट रिसेंट मुकाबले में बहुत बेहतरीन, तो हम दोनों को इस मुकाबले में लेकर चले हैं। ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में कैप्टन और वाइस कप्तान भी ट्राई करने वाले हैं। तो ये कॉम्बिनेशन होंगे जो मेरी फाइनल टीम के तौर पर TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दिए जाएंगे। तो आप सब हमारे TELEGRAM CHANNEL को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर BRB के प्लेयर स्टैटिक्स के बारे में, तो यहाँ पर भी आप सब ध्यान से सुन लीजिएगा।
तो दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहले बिप्ला नजर आएंगे जो कि टीम की ओर से ओपनिंग बैटिंग प्लस बॉलिंग कर रहे हैं। इनका रिसेंट रिकॉर्ड देख लो, पहले मुकाबले चार का स्कोर, उसके बाद दो विकेट। तो ऑलमोस्ट ये बैट को बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके देंगे। तो स्मॉल लीग में काफ़ी बेहतरीन ऑप्शंस रहेंगे। कैप्टनसी के लिए बेहतरीन चॉइस, पर आप ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में इसे कैप्टन और वाइस कप्तान ट्राई करो। स्मॉल लीग की टीम में एक रिस्की ऑप्शंस पर गाइस बेहतरीन भी हो सकते हैं, तो आपको रिस्क कवर कर पाओ कैप्टन पे तो आप इनको कैप्टनसी ट्राई करके चल सकते हो। बाकी यहाँ से ऋषभ दास को इस मैच में लेकर चलेगा, जो कि इस मैच के लिए ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे, आपको एवरेज पॉइंट देकर जाएंगे। ओपनर से अपनी स्मॉली की टीम के लिए टीम के कैप्टन भी हैं, तो कहीं ना कहीं कप्तानी पारी खेलेंगे, तो इस मुकाबले के लिए ठीक ठाक ऑप्शन सब लोग ट्राई करके चल सकते हो। अब यहाँ पे देखो आपको कुछ चार प्लेयर ऐसे नजर आएंगे, ना तो इनका बैटिंग कंफर्म है, नहीं तो इनका स्टैट्स भी बेहतरीन है। तो यहाँ से अगर हम बात करें तो विकेट कीपिंग से इनको हम लेकर चलना ही अनुराग एक बेहतरीन ऑप्शन रहेंगे, इनके सिवा हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन बचेगा भी नहीं। बाकी अगर हम तीन प्लेयर की बात करें तो तीनों प्लेयर को ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में ट्राई करो। अगर आप इस मौली के टीम में किसी को लेना भी चाहते हो तो सौरभ को ही लेकर चलिएगा, बाकी के दो प्लेयर को ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में ही लेकर चलिएगा। जो मेरे स्मॉली की टीम रहेगी ना, आपको हम TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर देंगे, तो वहाँ पर आप सब देख पाओगे। तो सब लोग TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लो। अब यहाँ पे देखो आपको गजनी होते नजर आएंगे, जो कि रिसेंट एक मुकाबले खेले हैं जहाँ पे तेईस पर जीरो विकेट ऑलमोस्ट दो ओवर के बॉलिंग भी किए थे। तो कहीं ना कहीं जो आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके देंगे, तो मिडिल ऑर्डर बैटिंग करने के लिए आएंगे। रिसेंट रिकॉर्ड ठीक ठाक है, आप सब इस मौली के टीम में चाहो तो एज अ प्लेयर रखकर चल सकते हो। और ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में इसको कैप्टन और वाइस कप्तान भी ट्राई कीजिएगा। शर्मा को ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में ट्राई करो। मुक्त मुक्त मुक्तकार इस मुकाबले के लिए काफ़ी बेहतरीन और इस मुकाबले के लिए इनको कैप्टनसी भी देना चाहते हो तो ग्रैंड लीग में टीम में दीजिएगा, जो कि आपको काफ़ी बेहतरीन विकेट टेकर्स देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे जो आपको दो प्लेयर ऐसे नजर आएंगे जो कि ग्रैंड लीग या फिर स्मॉल लीग दोनों में ट्राई करके चलना है इनको। और आप सब जो मेरी फाइनल टीम के लिए TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लीजिए, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है। कुणाल शर्मा को ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में ट्राई करो। रिसेंट रिकॉर्ड कुछ खास बेहतरीन तो है नहीं, पर कैरियर रिकॉर्ड भी कुछ खास आपको बेहतरीन देखने को नहीं मिलेंगे। तो फिलहाल जो मेरी टीम रहेगी आपको TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दी जाएंगे। मैंने स्टार्ट सबको इसलिए दिखाया ताकि आपको कंफर्म हो जाए कि कौन से प्लेयर बैटिंग कर रहे हैं, कौन से प्लेयर बॉलिंग कर रहा है, ना कि मैं आपको analysis करने के लिए स्टार्ट दिखाया हूँ। तो जो टीम रहेगी ना वो आपके लिए पूरे डिफरेंट रहेगी, फैंटेसी से डिफरेंट, यानी कि कोई वैसा टीम आपको बनाने का सोचेगा भी नहीं। तो आप सब पहले TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लो, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो दोस्तों अब चलते अपने Dream11 team देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप सब ध्यान से सुनेगा। सबसे पहले देखो स्टार्ट करेंगे BHB के प्लेयर स्टैटिक से। तो यहाँ पर आपको अग्रवाल नजर आएंगे जो ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन रहेंगे, तो इनको आप जीएल के कॉम्बिनेशन में ही ट्राई करो। स्मॉली की टीम में इनको लेने से आपको कोई फ़ायदा भी नहीं होने वाला है। फिलहाल इसको हम ड्रॉप करें, जहाज़ को इस मैच में लेकर चल रहे हैं। अहमद को ग्रैंड लीग की कॉम्बिनेशन में लीजिएगा। और आपको यहाँ पर जो देखो एक प्लेयर आपको ऐसे नजर आएंगे जो कि कभी भी ना तो आपको ग्रैंड लीग भी विन करवा कर दे सकता, तो ये वही प्लेयर है। आप इसको ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में कैप्टन और वाइस कप्तान भी यूज़ कीजिएगा। अब यहाँ पे देखो ऑलराउंडर सेक्शन से आर अहमद के साथ जाएंगे, जो कि मुझे इनका स्टार्ट ठीक ठाक देखने को मिले हैं और यहाँ से इनके साथ चल रहे हैं। अब देखो यहाँ पर आप एक रिस्क ले सकते हो, दास को ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में लीजिएगा। स्मॉली के टीम एक रिस्क कवर कर पाओ तो इनको लेकर आप सब चल सकते हो।
बाकी हम थोड़ी सी बॉलर पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यानी कि बॉलर पर भरोसा करके विनिंग कर सकते हैं। तो मैंने बॉलर्स पे ज़्यादा फोकस किया, यहाँ से इनको लेकर चल रहे हैं। अब यहाँ पे देखो आर दास जो कि इस मैच के मुकाबले के लिए मुझे ठीक ठाक ऑप्शंस दिखे हैं। इनके सिवा जो आपको पास बैट्समैन हैं ये ग्रैंड लीग के लिए ठीक ठाक ऑप्शंस रहेंगे, तो ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में ही ट्राई करो। अब यहाँ पे देखो ऑलराउंडर सेक्शन से सेफ जाएंगे, जो कि मुझे नहीं लगता कि रिस्क लेना चाहिए। अब बाकी के जो आपको दो ऑप्शंस नजर आएंगे इनको आप ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में ट्राई करो। बॉलिंग सेक्शन से इन दोनों का साथ जा रहे हैं, जो कि मुझे विकेट टेकर्स पे थोड़ी सी भरोसा है, जो कि विकेट्स निकालेंगे तो शायद इस मुकाबले को हम आसानी से विनिंग कर पाएंगे। जो मेरे कैप्टन रहेंगे सेफ चॉइस, और वाइस कप्तान पे मैं रिस्क लूँगा, जो कि मुझे रिस्क लेना बहुत ही पसंद है। तो फिलहाल देखो मैं वाइस कप्तान कर किसको रहा हूँ, चौधरी को करूँगा, जो कि विकेट्स निकालेगा तो सादा सीधा आपको पच्चीस पॉइंट्स ही देगा। तो ये काफ़ी बेहतरीन आपके लिए ऑप्शंस रहेंगे। मैं इसी टीम से इन्वेस्ट कर रहा हूँ, बाकी जो मेरी फाइनल टीम रहेगी आपको TELEGRAM CHANNEL पर देंगे। तो दोस्तों मिलते अगले वीडियोस में किसी नेक्स्ट वीडियो के प्रेडिक्शन के साथ, और आप सब लोग मैच से पहले TELEGRAM CHANNEL पर जरूर से एक्टिव रहिएगा।